दोस्तों, वीडियो छोटी है बट काम की जानकारी आप सभी PF मेंबर्स के साथ शेयर करने जा रहा हूं। मेरे को काफ़ी सारे कमेंट भी मिलते हैं और मेरी जो इंस्टाग्राम आईडी है, जो मेरी ट्विटर आईडी है जिसका नाम है आई प्रदीप शर्मा, वहां पर भी मेरे को काफ़ी सारे मैसेज मिलते हैं। काफ़ी सारे भाई मेरे को स्क्रीनशॉट भेजते हैं, कहते हैं कि प्रदीप भाई जब हम फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 19 तो हमने अप्लाई कर दिया, कर्मचारी शेयर और नियोक्ता शेयर की ये जो अमाउंट है इसको विड्रॉ करने के लिए हमने जो है PF withdraw form 19 apply कर दिया, बट ये जो पेंशन का पैसा है, पेंशन कंट्रीब्यूशन की ये जो अमाउंट है इसको निकालने के लिए जैसे ही हम only pension withdraw form 10C select करते हैं तो कुछ इस तरह से हमें जो मैसेज देखने को मिल जाता है रेड कलर में, हम फॉर्म 10C apply नहीं कर पा रहे हैं। इस मैसेज में लिखा रहता है कि total service is greater than और equal to 9.5 year और service length is less than 6 month. ये एरर मैसेज आ रहा है, तो हम पेंशन का पैसा क्यों विड्रॉ नहीं कर पा रहे, क्या कारण है बताइए। देखिए यहाँ पर मैं आपको सिंपल आसान भाषा में आपको बताना चाहूँगा। इन भाई ने जो है एक स्क्रीनशॉट भेजा था, तो यहाँ पर इनकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग आप देख सकते हो 13/9/2023 की है और छोड़ने का जो है दिनांक वो है 25/11/2023। लगभग इन्होंने जो है 2 महीने और 10-15 दिन जो है काम किया कंपनी में, ठीक है, यानी कि 6 महीने से इनकी कम सर्विस है तभी इनको ये एरर मैसेज आ रहा है। तो ये जो पेंशन का पैसा रहता है, ये जो पेंशन कंट्रीब्यूशन की ये जो अमाउंट रहती है ना, इस पर ईपीएफओ का एक अलग नियम चलता है। अब 6 महीने से कम की अगर आपकी सर्विस है, पेंशन के केस में ईपीएफओ उस सर्विस को जीरो मानता है, तो भूल जाइए आपको पेंशन का पैसा मिलेगा, आपको पेंशन का पैसा नहीं मिलेगा अगर आपकी सर्विस 6 महीने से कम की है तो, ठीक है। अब बात आती है कि अगर आपकी सर्विस 9.5 साल से ज़्यादा की है तो फिर ये एरर मैसेज आ रहा है, तो क्या तब भी हमें पेंशन का पैसा नहीं मिलेगा? उस केस में देखिए ईपीएफओ का एक नियम लागू हो जाता है। नियम ये लागू हो जाता है कि अगर आपकी सर्विस, TOTAL SERVICE 9.5 साल से ज़्यादा की है तो आप पेंशन का पैसा एक साथ विड्रॉ नहीं कर सकते, फिर आप एलिजिबल हो जाते हो ईपीएफओ से हर महीने पेंशन लेने के लिए। जब आप 58 साल के होंगे, 58 ईयर के होंगे ना, तब आपको ईपीएफओ हर महीने पेंशन देगा ईपीएस 95 पेंशन स्कीम के तहत, एम्प्लॉय पेंशन स्कीम 95 के तहत आपको जो है हर महीने पेंशन मिलेगी। मिनिमम पेंशन 1000 रुपये, बाकी कैलकुलेट, कैलकुलेट की जाएगी, सारा आपकी सर्विस हिस्ट्री कैलकुलेट की जाएगी, कितना पेंशन में कंट्रीब्यूशन किया गया है वो कैलकुलेट किया जाएगा, उसके बाद जो ज़्यादा भी आपकी पेंशन बन सकती है। बट अगर आपकी पेंशन 1000 रुपये से कम बन रही है तो आपको मिनिमम 1000 रुपये तो पेंशन मिलेगी मिलेगी। तो अगर आपकी, फिर मैं आपको एक शॉर्ट में बता देता हूँ कि 6 महीने से कम की सर्विस है तो पेंशन का पैसा आपको नहीं मिलता, भूल जाइए। पेंशन का पैसा आप पूरा जब आप कंपनी छोड़ देते हो, 2 महीने कंप्लीट हो जाते हैं, तो अगर आपको पेंशन का पूरा पैसा निकालना है, विड्रॉ करना है फॉर्म 10C apply करके, तो आपकी जो सर्विस है छः महीने से लेकर साढ़े नौ साल के बीच में होनी चाहिए। अगर छः महीने से कम है तो नहीं पेंशन का पैसा मिलेगा और साढ़े नौ साल से ज़्यादा की सर्विस हो जाती है तब भी पेंशन का पैसा एक साथ आप विड्रॉ नहीं कर सकते। तो पेंशन का पैसा विड्रॉ करना है एक साथ तो आपकी सर्विस छः महीने से लेकर साढ़े नौ साल के बीच में होनी चाहिए, तभी आप फॉर्म 10C apply करके पेंशन का पैसा विड्रॉ कर सकते हो। हाँ, PF के पैसों पर किसी भी तरीके का कोई भी नियम लागू नहीं होता। PF का पैसा अगर आपने एक महीने काम किया है, दो महीने काम किया है, तीन महीने काम किया है, आपका PF का पैसा कंपनी ने जमा कराया है, तो आपने अगर डेढ़ महीने काम किया, दो महीने काम किया है, तो आपके PF अकाउंट में पैसा है तो उसको आप विड्रॉ कर सकते हो। उस पर किसी भी तरीके का कोई नियम नहीं है। दो महीने का भी निकाल सकते हो, तीन महीने का भी निकाल सकते हो, चार महीने का भी, दस, दस साल बीस साल का भी निकाल सकते हो। बट पेंशन के केस में आपकी मिनिमम सर्विस अगर छः महीने से कम की है तो पेंशन का पैसा नहीं मिलेगा। कुछ इस तरह का एरर मैसेज आ जाएगा कि आपकी जो सर्विस है छः महीने से कम की है और साढ़े नौ साल से ज़्यादा की हो जाती है तब भी आप एक साथ पेंशन का पैसा नहीं निकाल सकते, तब भी आपको कुछ इस तरह से एरर मैसेज आ जाएगा। फिर आप साढ़े नौ साल से ज़्यादा की सर्विस होने पर आप एलिजिबल हो जाते हो ईपीएफओ से हर महीने पेंशन लेने के लिए। आपको पेंशन मिलेगी, आपको फॉर्म टेन डी अप्लाई करना पड़ता है जब आप 58 ईयर के हो जाएंगे तब, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया इस एरर का मतलब क्या है, ईपीएफओ का क्या नियम है, ये एरर मैसेज क्यों आता है। अगर आपको भी कुछ इस तरह का एरर मैसेज आ रहा था, कुछ डाउट था, तो आई होप क्लियर हो गया होगा। हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, इसमें ईपीएफओ का नियम यह भी कहता है कि अगर आपने देखो छः महीने से कम की सर्विस को ईपीएफओ जीरो मानता है, बट छः महीने से अगर आपने एक दिन भी आ-, आगे काम कर लिया, यानी कि 180 दिन से आपने 181 दिन आपने काम कर लिया, तो फिर उ-, उ-, और उसके बाद आपने कंपनी छोड़ दी, तो फिर उस सर्विस को ईपीएफओ पेंशन के केस में एक साल के बराबर काउंट करता है। तो मैं आपको यह रिकमेंड करना चाहूँगा कि जहाँ पर भी आप जॉब कर रहे हो तो देख लीजिए छः महीने अगर हो गए हैं तो उससे 10-15 दिन और काम कीजिए, जिससे कि पेंशन का पैसा आपका निकल जाए। उस सर्विस को फिर ईपीएफओ एक साल के बराबर काउंट करके पैसा देगा। और छः महीने से कम अगर आपकी सर्विस बन रही है, आप छोड़ने के चक्कर में हो, थोड़ा सा वेट कीजिए, महीना डेढ़ महीना और निकाल लीजिए, फिर आप कंपनी छोड़ोगे ना तो पेंशन का पैसा भी आपका विड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको क्लियर कर दिया, इस तरह का कोई मैसेज आ रहा था, कुछ डाउट था तो क्लियर हो गया होगा। और क्लियर हुआ या फिर नहीं हुआ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। और कहाँ से आप ये वीडियो देख रहे हो वो भी आप जरूर बताइएगा। आज मैं जो है सारे कमेंट आपके रीड करूंगा। तो आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, आगे दीजिएगा, मिलते जल्द एक और नई जानकारी के साथ PF से रिलेटेड। और चैनल पर नए हैं, PF ईएसआई से रिलेटेड इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो आगे बढ़ाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर।